हेलो गाइज वेलकम बैक टो और यूटूब चैनल इंजिनेरिंग नोट्स तो आज हम आपके लिए फिर से लेके आये है और एक लेटेस जॉब अपडेट तो आज का जॉब अपडेट आया है मेकेनिकल ब्रांच के लिए तो आज का अपडेट देखने से पहले चैनल पे है हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल आइकन का प्रेस करें ताके ऐसे ही लेटेस अपडेट आपको मिलते रहें तो आज का अपना जॉब अपडेट आया है हिताची कंपनी की तरब से तो इसके लिए आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन में दिये हुए लिंक के बाद आपके समने कुछ इस तरह का इंटरफेस आजाएगा यहाँ पर जैसे के आप देख सकते हो दो ओप्शन यह है कीवर्ड्स जॉब टाइटल या स्किल्स यह टाइप करके भी आप जॉब सर्च कर सकते हो या फिर आप लोकेशन टाइप करके भी सर्च कर सकते हो के उपर क्लिक करते हो आपके समने 366 जॉब अपडेट आ जाते हैं जो कि इंडिया में है तो आपको यहाँ पर नीचे स्क्रोल करना है यहाँ पर बहुत सारे आपडेट्स आपको दिखाई देंगे जैसे कि SD EDI प्लस TM कंसल्टंट पावर प्लाटफॉर्म डेवलोपर ऐसे बहुत सारे जॉब अपडेट्स है आज जो मैं जॉब अपडेट बताने वाली हूँ इसके लिए आपको नीचे स्क्रोल करना है यहाँ पर आप देख सकते हो एक्जिकिटिव प्लान कंट्रोल हिताची स्टेमो राजस्तान ब्रेक सिस्टीम यह जॉब अपडेट आया है ज जैसे आप इसके उपर क्लिक करते हो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा यहाँ पर उपर कंपने का नाम है हिताची इंस्पयर दर नेक्स्ट यहाँ पर पोस्ट का नाम है एक्जिकिटिव प्लान कंट्रोल हिताची स्टेमो राजस्तान ब्रेक सिस्टम प्रोफेशन है इंजिनेरिंग और साइन्स, जॉब टाइप है एंट्री लेवल, जॉब शेडूल है फूल टाइम, तो चलिए देखते हैं डिस्क्रिप्चन क्या क्या लिखका है, जॉब का टाइटल है एक्जिक्टिव प्लान कंट्रोल, ग्रेड है एक्जिक्टिव, लोके प्रेशन है निम्राना जो की राजस्तान में है कंपनी का नाम जैसे की मैंने बताया हिताची एस्टेम राजस्तन ब्रेक सिस्टेम्स, यहाँ पे उन्होंने कंपनी का ओवर्यू लिखा है हिताची एस्टेम राजस्तन ब्रेक सिस्टेम् is involved in development, manufacture, sales and services of automotive components, transportation related components and industrial machines and system etc. तो अ आपे requirements क्या-क्या लिखी है चलिए देखते हैं फर्स्ट है monthly investment summary, second preparation of monthly MIS and submit to management, next है close CWIP on monthly basis with account department, ऐसे ही उन्होंने बहुत सारे points दिये हैं, total उन्होंने 11 points दिये, आप इसे चेक कर लेना, तो चलिए देखते हैं experience और qualification क्या-क्या required है, यहाँ पर work experience required है 5-8 years, अगर आपका diploma या B.T.E.C. complete हुआ है, और अगर आपने MBA भी complete किया है, तो आप इसके लिए apply कर सकते हो, apply करने से पहले वीडियो पसंद आ रहा है, तो वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ share करें, तो चले देखते हैं application process क्या है, यहाँ पर apply का button दिया हुआ है, आपको इसके उपर simply click करना है, जैसे ही आप apply के उपर click करते हो, आपके सामने कुछ form आ जाएगा, यहाँ पर total 7 steps दिये गए है, यहाँ पर first step है introduction, आपको यह sublines पढ़के, यहाँ आपके I accept के उपर click करना है, इसके बाद processing लिखा है, इसके बाद second step आ जाता है, यहाँ पर आपको यह checks box click करना है, और आपको next के उपर click करना है, जैसे आप next करते हो, third step आ जाता है, यहाँ पर आपको resume upload करने के लिए बोला है, इस job के लिए जो qualification required है, या फिर skills required है, उसे आप आपके resume में add कर सकते हो, जिस कारण आपके selection के chances बढ़ जाएंगे, आपको यहाँ पर resume upload करना है, उसके बाद आप next के उपर click कर सकते हो, जैसे आप resume upload करते हो, आपके सामने next step आजाएगा application का, ऐसे ही सारे 7 steps आपको complete करने है, और apply के उपर click करना है, जैसे आप apply के उपर click करते हो, तो आपका resume company के पास आजाएगा, तो यह था हमारा आज का job update, ऐसे ही job update देखने के लिए चैनल को subscribe करें, कुछ doubt हो तो आप comment section में पूछ सकते हो, तो आज के लिए बस इतना है, चले मिलते हैं next video में, thank you for watching,